आपकी मुलाकात उन महिला बॉक्सर से करवाते हैं जिन्होंने वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप में भारत के लिए गोल्ड मेडल जीता है और ये इंटरव्यू आज हमारे देश के युवाओं को जरूर देखना चाहिए, आपको बहुत प्रेरणा मिलेगी।
जिन्होंने इतिहास रचा है, जिन्होंने हिंदुस्तान का जो पूरा जो वर्ल्ड चैंपियनशिप है बॉक्सिंग का उसे स्वर्णिम बना दिया है, वो चार चैंपियंस हमारे साथ हैं। बहुत बहुत स्वागत है। वैसे अगर नाम से इनका परिचय कराएं तो लगेगा कि बहुत मासूम सी प्यारी सी बच्चियां हैं, क्योंकि Lovlina है हमारे साथ, नीतू है, Nikhat है और हमारे साथ स्वीटी है, पर उतनी भी स्वीट नहीं है सब। बॉक्सिंग में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है और बॉक्सिंग रिंग में जब जाती हैं तो पूरी तरीके से बदल जाती हैं। गलत कह रही हूं Nikhat?
बिल्कुल सही।
वैसे मैं स्वीट हूँ, लेकिन रिंग में स्वीट हो गए तो फिर हमें वो सामने वाला मार डालेगा।
नीतू, क्या जिस तरीके से आप लोग पहुंचे, आपको देखिए एक तो होता है खुद पर यकीन और एक होता है कि अपने साथ जितने जा रहे हैं। मतलब जब फाइनल्स में पहुंचे थे आप चार, उस समय लगा था कि कुछ नहीं तो कम से कम इंडिया सिल्वर, लेकिन ये थॉट प्रोसेस इंडिया का बदल चुका है। इंडिया का फाइनल में पहुंच गए मतलब गोल्ड सब उम्मीद कर रहे थे।
तो अ, हम सभी यही सोच रहे थे कि हमें गोल्ड ही लेना, सिल्वर तो लेना ही नहीं है।
हाँ, ये एकदम मन में क्लियर था। Lovlina, आपके लिए तो पहला वर्ल्ड चैंपियनशिप का गोल्ड था।
हाँ, ये तो मतलब बहुत ही ज्यादा क्लियर था क्योंकि मेरा लास्ट मेरा मैक्सिमम जो मेडल है तो ब्रॉन्ज में ही रुक जाते थे। इस बार तो हमेशा ये गिल्ट रहता था कि मुझे अपनी देश का नेशनल एंथम बजाना ही है, तो इस बार मतलब बहुत ही ज्यादा मेहनत भी किया था और वो will power रखा था कि कैसे भी करके इस बार जीतना ही है बस।
देखिए, बहुत सारी चीजें होती हैं। चाइना की भी चार बॉक्सर्स पहुंची थी फाइनल में, पर उनमें से तीन ने गोल्ड लिया सिर्फ, और इंडिया का जो टैली रहा वो नंबर वन रहा। तो ये चीजें एक समय पर अगर आप बोलते भी किसी को तो उसे यकीन नहीं होता, लेकिन आज ये हकीकत हो रहा है, और हकीकत इसलिए हो रहा है क्योंकि हमारी जो एथलीट्स हैं वो खुद पर यकीन कर रही हैं। तो आपके लिए खास करके आ, मैं आपसे समझना चाहती हूँ कि उसके बाद जब हम पढ़ते हैं ना कि प्राइज मनी, प्राइज मनी बड़ा भारी भरकम अच्छा प्राइज मनी मिल रहा है, इंडियन स्पोर्ट डिजर्व कर रहा था इसे। आज आपके प्लान्स उस प्राइज मनी के क्या होते हैं, क्योंकि सबने अपने अपने प्लान्स बताए हैं,
तो अभी काफी सपोर्ट मिलेगा इस प्राइज मनी से, जो पहले ट्रेनिंग में दिक्कतें आती थी।
पर आप अपनी फैमिली को भी सपोर्ट कर रही हैं उससे।
हाँ, तो अभी पूरा सपोर्ट मिलेगा फैमिली को, मेरे जो भाई बहन है उनको पढ़ने के लिए और खेलने के लिए भी काफी।
बहन आपकी क्या पढ़ रही है?
मेरी बहन अभी एमबीबीएस कर रही है तो।
उसको?